Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत मतलब मतलब इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज जो टेंथ स्टैंडर्ड के लिए जो साइंस वन सब्जेक्ट का जो ग्रेविटेशन जो चैप्टर हम बहुत दिनों से पढ़ रहे थे, तो आज उसका जो लेक्चर नंबर फोर हम लेकर आए हैं, इसमें एक ऐसा टॉपिक है दोस्तों जो आप लोग को लाइफ टाइम के लिए काम आने वाला है अगर आप साइंस स्ट्रीम से आगे भी पढ़ाई करते हो। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं अर्थ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, जिसको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहते हैं। बहुत सारे बच्चे मुझे रिसेंट में कमेंट कर रहे थे कि सर आपने तो टेंथ स्टैंडर्ड का पहले सिलेबस बहुत पहले कंप्लीट कर रखा है, तो thank you so much for making another video. मतलब बहुत लोग मुझे uh, शुक्रिया कह रहे थे, तो मैं ऐसा बोलना चाहूंगा कि यार it is all because of you कि हमने पूरा का पूरा व्हाइट बोर्ड पे वीडियोस बना के कंप्लीट कर दिए हैं। पूरा एंटायर सिलेबस साइंस का, science one, science two, maths one, maths two, history, political science, geography, हर एक का कंप्लीट है, हर स्टैंडर्ड के लिए कंप्लीट है। लेकिन जैसे डिजिटल बोर्ड आया तो हमने सोचा कि जो बड़े बच्चे हैं हमारे टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के जो बच्चे हैं उनके लिए न्यू बैच चालू किया जाए, बाकी जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए तो ऑलरेडी बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस प्रेजेंट ही है। तो हम लोग का, आप लोग का जो साथ आप दे रहे हो ना, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया है कि यहाँ पे भी आप हमें इक्वली सपोर्ट कर रहे हो और ऐसे ही हम मन लगा के आपके लिए काम करते रहेंगे और आपके लिए ऐसे ही वीडियोस बनाते रहेंगे और आप लोग को पूरा का पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज देते रहेंगे। ठीक है, चलो वो सब बातें तो होती रहेगी, लेकिन आपको पता है कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी या फिर जो अर्थ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है, आपको एक एक चीज पता होगा कि दुनिया में जितनी भी चीजें हैं, दुनिया में जितनी भी चीजें हैं, it is directed towards the centre of the earth. And वो चीज क्यों है? Because of the earth gravitational force. ये मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में ही एक्सप्लेन किया हुआ है कि कोई भी ऑब्जेक्ट जब कोई पर्टिकुलर हाइट पे होता है और उसको कोई फोर्स नहीं लग रहा है तो वो चुपचाप क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। ठीक है, देखो हमारा मार्कर भी नीचे गिर गया। ठीक है, तो चलो सबसे पहले मैंने इसको उठा लिया, माफ करना। ठीक है, तो जैसे मैंने बोला कि हम कोई भी ऑब्जेक्ट को जब छोड़ते हैं तो वो नीचे गिर जाता है। तो नीचे क्यों गिर रहा है? Because एक ग्रेविटी जो है, एक ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो उसको नीचे खींच रहा है। ठीक है, तो जब भी वो नीचे गिर रहा है तो आपको पता है कि एक स्पीड से आ रहा है, एंड जहां पे स्पीड होता है वहां पे एक और वर्ड होता है जिसको हम लोग बोलते हैं acceleration. That is the rate of change of velocity is known as the acceleration. We all know that we had studied earlier in the ninth standard also. Ninth standard में ये हमने पढ़ा हुआ है कि कोई भी ऑब्जेक्ट का एक पर्टिकुलर इनिशियल वेलोसिटी होती है जीरो, जब नीचे आ गया एक फाइनल स्पीड आ गया तो v minus u upon the rate of change of time, यानी v minus u upon t, इसको करेंगे तो एक्सेलरेशन मिलता है। तो we all know that acceleration होता क्या है, ये आपको मुझे ज्यादा डीप में बताने की जरूरत नहीं, हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है। तो ये जो एक्सेलरेशन है, लेकिन ये एक्सेलरेशन हो क्यों रहा है? Because of gravity. तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और यही चीज है हमारा अर्थ का ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, जिसको हम लोग एक लेटर से डिनोट करते हैं और उसको हम लोग लिखते हैं स्मॉल लेटर जी से। This g is called as the acceleration due to gravity. क्या बोलते हैं इसको हम लोग? चुपचाप यहां पे क्या लिख देंगे? एक्सेलरेशन। क्या बोलेंगे? Acceleration due to ग्रेविटी। और आपको एक चीज बता दूं, यही एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को हम लोग स्मॉल लेटर जी से डिनोट करते हैं। कैपिटल जी मतलब अर्थ ग्रेविटेशनल फोर्स या फिर earth gravitational constant G, capital G मैंने बताया था, जिसका वैल्यू होता है 6.67 into ten to minus eleven newton metre square per KG square, याद है मैंने बताया था पिछले लेक्चर में। तो सेम उसी प्रकार यहाँ पे एक स्मॉल जी होता है और ये स्मॉल जी को बोलते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और इसका एक वैल्यू भी होता है, उसका एक वैल्यू होता है 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। लेकिन यहाँ पे ना ये जो वैल्यू है 9.81, ये हम लोग कंसीडर करते हैं, लेकिन ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। मैं आपको बता दूं, हमारा जो साइंस है ना वो कहीं ना कहीं मैथ्स का जुड़वा भाई है। जहां साइंस आएगा वहां मैथ्स, मैथ्स जो है घूम के आएगा, जहां पे मैथ्स आएगा वहां पे साइंस भले आए ना आए, लेकिन जहां जहां साइंस चलेगा, फिजिक्स चलेगा, वहां वहां मैथ्स पीछे पीछे आएगा, केमिस्ट्री में भी पीछे पीछे आएगा, बायोलॉजी में नहीं आएगा, लेकिन बाकी दोनों में आएगा। तो यहाँ पे भी मैथ्स लगने वाला है, यानी कि इन शॉर्ट ये जो जी का वैल्यू जो मैंने आपको बताया, जो हमेशा हमको लेना होता है 9.81, माफ करना 9.81 जो लेना होता है, ये आता कैसे है और क्या ये 9.81 ही आता है कि कुछ अलग आता है, तो ये हमें देखना है। तो सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करवाएंगे, यानी कि वैल्यू ऑफ जी जो है इसको कैलकुलेट करना आपको मैं सिखाता हूं, how to calculate the value of G. तो सबसे पहले मुझे एक बताओ, कोई भी ऑब्जेक्ट जब रहेगा उसके ऊपर एक फोर्स जो लग रहा है वो कौन सा फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है। तो यानी कि एक ग्रेविटेशनल फोर्स का आपको एक फॉर्मूला याद आ रहा होगा, हमने पढ़ा है, that is F is equal to capital G M one into M two upon R square. ये आपने पढ़ा है फॉर्मूला, याद है कि नहीं? Capital G M one into M one upon R square, ये फॉर्मूला आपको याद होगा, that is the universal law of gravitational. ठीक है, हमने पढ़ा था न्यूटन का universal law of gravitation, second topic था आई गेस, जो मैंने पढ़ाया था, आपको याद होगा ये चैप्टर के अंदर। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ा सा फोकस करो, हमें एक चीज और पता है, ये इक्वेशन नंबर वन में मान लेता हूं, हमें एक चीज और पता है कि फोर्स कहीं पे भी आप चले जाओ वो होता है दोस्तों M G, force is equal to mass into gravity. G का मतलब स्मॉल जी का मतलब ग्रेविटी, करेक्ट है ना? Force is equal to mass into gravity, force is equal to mass into acceleration due to gravity, ये हमने पढ़ा हुआ है। तो F is equal to M G, तो यहां पे भी F है, यहां पे भी F है, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि from equation number one and two हम लोग क्या बोल सकते हैं कि दोनों जगह लेफ्ट हैंड साइड में F है, तो ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू सेम हो जाएगा, that will be equal to M G is equal to G into M one into M two upon R square हो जाएगा, करेक्ट है। यहां पे आपको एक चीज समझ में आ रहा है, क्या समझ में आ रहा है कि हम जो यहां पे m है ना, यहां पे दो m है, एक तो m1 है एक तो m2 है, करेक्ट है। तो यहां पे मैं एक करेक्शन कर रहा हूं आप लोग के लिए सामने और आपके सामने कर रहा हूं। हम लोग नॉर्मली m1 m2 ले लेते हैं, लेकिन यहां पे हम क्या लेते हैं ना, यहां पे हम लेते हैं एक स्मॉल m और एक कैपिटल M, ठीक है। हम क्या लेंगे, यहां पे एक स्मॉल m लेंगे, एक कैपिटल M लेंगे, ठीक है। जो m1 m2 ले रहा था, यहाँ पे एक कैपिटल M हो गया, एक स्मॉल m हो गया, ठीक है। यहाँ पे भी एक कैपिटल M है, एक स्मॉल m है, तो इसको मैं m1 m2 को हटा देता हूं, ठीक है। ये वन और टू को हटा देता हूं, माफ करना।
ये वन को मैंने हटा दिया यहाँ से, ये टू को मैंने हटा दिया यहाँ से, तो ये क्या बन जाएगा, capital M into small M, मतलब वही बात हो गया, एम वन ले लो, एम वन एम टू ले लो, या फिर एक कैपिटल एम एक स्मॉल एम ले लो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो हमने क्या लिया, एक कैपिटल एम ले लिया, एक स्मॉल एम ले लिया। क्यों ले लिया, क्योंकि यहाँ पे आप जब एक चीज नोटिस करोगे तो यहाँ पे एक स्मॉल एम है ये और एक ये स्मॉल एम है ये, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो एक्चुअल में हमारे पास सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा, G is equal to capital G into M upon R और इसका स्क्वायर ये बचेगा हमारे पास। तो ये क्या बन गया, एक फॉर्मूला बन गया। If we want to calculate acceleration due to gravity of any particular thing, और यहां पे आपको पूछा जाता है तो आप ये फॉर्मूला लगाओगे क्या, कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी जी का जो वैल्यू है, स्मॉल जी का जो वैल्यू है वो है G M upon R square. कौन सा, capital G capital M upon R square. यहां पे कैपिटल जी का मतलब क्या है, यूनिवर्सल कांस्टेंट, ठीक है, gravitational universal constant, universal gravitational constant बोल लो, ठीक है। यहां पे एम, कैपिटल एम का मतलब क्या है, पूरे पृथ्वी को कंसीडर कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पे कैपिटल एम का मतलब है पृथ्वी का वजन यानी मास ऑफ the earth. याद है six into ten to twenty four KG मैंने बताया था, याद करके रख लेना, ठीक है, कांस्टेंट होता है, चेंज नहीं होता है, ठीक है। वैसे ये कैपिटल आर जो दिख रहा है आपको, ये क्या है, कैपिटल आर क्या है, radius of the earth, 6.24 into ten raise to twenty four, ऐसा कुछ तो था, 6.24 कितना था चेक कर लेंगे हम लोग, ठीक है, 6.4 into ten raise to six, माफ करना, 6.4 into ten raise to six, ये भी याद कर लो, मैं भी भूल जाता हूं कभी कभी, ठीक है, तो याद कर लो। अब यहां पे नेक्स्ट स्टेप में हम लोग को क्या करना है, हम क्या करेंगे ना, हम इस चीज को यहां पे फॉर्मूले में अप्लाई कर देंगे। क्या फॉर्मूला है हमारे पास, G is equal to G M upon R square. तो यहां पे हम लोग ये जो G है इसमें जो वैल्यू है वो पुट ऑन कर देंगे। कैपिटल G का वैल्यू क्या होता है, 6.67 into ten raise to minus eleven होता है, मल्टीप्लाई बाय m है, कैपिटल M का वैल्यू मतलब मास ऑफ the earth का वैल्यू क्या है, 6 into ten raise to twenty four है, ये हम लोग को पता है, ठीक है, अपॉन डिवाइड बाय क्या है नीचे आर स्क्वायर, आर कौन है, रेडियस ऑफ अर्थ, रेडियस क्या है 6.4 into ten raise to six, तो 6.4 into ten raise to six का पूरे का स्क्वायर। अब इसको अगर आप सॉल्व कर लोगे, जो डिफिकल्ट है लेकिन हो जाएगा सॉल्व, अगर इसको आप सॉल्व कर लोगे तो आपका आंसर आ जाएगा किसका, स्मॉल जी का वैल्यू आ जाएगा जो हम लोग को निकालना है। और हमने ये माना है, माना क्या मतलब जो पहले से हम लोग कंसीडर करते हैं और जो हमें बोला जाता है लेने के लिए, जी का वैल्यू 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, क्या वो एग्जैक्ट है कि नहीं वो हमें पता लगेगा यहां से। आज पता लगा के रहेंगे कि क्या वो वैल्यू एग्जैक्ट आता है नहीं, और आप एक शॉकिंग मोमेंट को एंजॉय करोगे। देखो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कैसे सॉल्व करेंगे, g is equal to 6.67 और ये 6 को मल्टीप्लाई कर लो और ये नंबर नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करो, तो 6.67 मल्टीप्लाई बाय 6 कर लो और ये 10 raise to minus eleven multiply by 10 raise to twenty four कर लो, अपॉन ये 6.4 का स्क्वायर कर दो अलग से और मल्टीप्लाई कर दो ये 10 रेस टू 6 को 10 रेस टू 6 का स्क्वायर कर दो, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, नेक्स्ट स्टेप में आ जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। G will be equal to 6.67 multiply by 6 जब आप करोगे तो आपको एक वैल्यू मिलेगा, ठीक है। 6.67 जब आप 6 से मल्टीप्लाई करोगे तो लगभग आपको एक वैल्यू मिल रहा है जो कि लगभग 40.02, हमने मल्टीप्लाई किया हुआ है, 6.67 को 6 से मल्टीप्लाई करोगे तो 40.02 आपको मिलेगा, ठीक है, समझ में आया। 10 raise to minus eleven, ten raise to twenty four, तो 10 raise to twenty four minus ten raise to eleven कितना हो जाएगा, 10 रेस टू 13, मतलब multiply by 10 raise to 13, ठीक है, multiply by 10 raise to 13, समझा इतना।
अपॉन 6.4 का स्क्वायर कर दो, 6.4 मल्टीप्लाई बाय 6.4 कर लेना, तो 6.4 का स्क्वायर भी मैंने निकाल रखा है जो कि है 40.96, और ये टेन रेस टू सिक्स का स्क्वायर मतलब सिक्स मल्टीप्लाई बाय टू मतलब टेन रेस टू ट्वेल्व हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन रेस टू ट्वेल्व। अब इसको सॉल्व करना आसान है ना, क्या करना है हम लोग को, ये जो नंबर है नंबर से डिवाइड करना है, तो 40.02 को डिवाइड करो 40.96, तो समथिंग आएगा 0.77। क्या आएगा दोस्तों, यहां पे आएगा 0.977, ठीक है। क्या आ रहा है हमारे पास वैल्यू 0.977, यानी कि जो 40.02 है इसको 40.96 से डिवाइड करके देखो तो आपको वैल्यू मिलेगा 0.977, इतना मिला। टेन रेस टू थर्टीन को टेन रेस टू ट्वेल्व से डिवाइड करोगे तो ten raise to thirteen minus ten raise to twelve हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो, तो ये हो जाएगा टेन मल्टीप्लाई बाय टेन हो गया, इसका वैल्यू क्या मिलेगा, टेन मिलेगा। यानी कि इन शॉर्ट आपको जी का वैल्यू मिल रहा है zero point nine double seven multiply by ten, यानी कि नाइन पॉइंट डबल सेवन, और जी का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि ये आपका क्या बन गया, ये आपका बन गया जी का वैल्यू। तो क्या आया जी का वैल्यू, 9.77 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अरे भाई सर ने तो बोला था 9.81 होता है, हर जगह जितने भी आज तक मैंने जी पढ़ा है हम लोग 9.81 ही लेते हैं, और कहीं कहीं पे जगह पे हम लोग को 10 लेने के लिए बोला जाता है। लेकिन आपको एक चीज बता दूं कि this is the accurate exact acceleration due to gravity on earth, जो कि है 9.77 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये वैल्यू आपके दिमाग में फिट कर लो। लेकिन जब न्यूमेरिकल्स हम सॉल्व करते हैं तो अक्सर हम लेते हैं 9.81 फॉर राउंड फिगर, और कभी-कभी तो आपके क्वेश्चन में ही लिख के दे दिया जाता है, उन्होंने गिवन में दिया जाता है कि आप 10 लो, 9.81 में मतलब कंफ्यूजन ना हो, इसके लिए सीधा सीधा 10 ले लो, ठीक है। तो जो दिया रहेगा वो हमको लेना है, लेकिन नहीं दिया है तो हमें 9.8 लेना है। लेकिन एग्जैक्ट कितना होता है, 9.77 होता है। क्यों होता है? क्योंकि हर जगह आप जाओगे, पृथ्वी के अलग अलग कोने कोने में जब आप जाओगे तो आपको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी जो है वो अलग अलग मिलेगा, जो कि हमारा नेक्स्ट टॉपिक भी वही है, that is the variation of gravity on the earth as well as above the earth. Earth के ऊपर, अर्थ के अंदर, अर्थ के बाहर, कहीं पे भी आप जाओ, जो जी का वैल्यू है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो वैल्यू है वो हर जगह चेंज होता रहता है। ये क्यों होता है? Because of the gravitational force, obviously change होता रहेगा, क्योंकि हर जगह जो फोर्स का वैल्यू रहेगा वो अलग अलग रहेगा, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो रहेगा वो भी अलग अलग रहेगा। समझ में आ रहा है? कैपिटल जी मतलब अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, और small g acceleration due to gravity, दोनों डिफरेंस है, ये आपको मैंने बता दिया। तो उम्मीद करता हूं कि ये पहला टॉपिक आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो गया होगा, ठीक है, समझ में आ गया। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। देखो ध्यान दो, अगला टॉपिक क्या है, variation in the value of g, यानी कि जो हमारा जी है, जी मतलब क्या बताओ, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। मतलब जैसे मैंने बोला कि अभी हम हर जगह अलग अलग जब जाएंगे पृथ्वी के ऊपर तो हमारा जो acceleration due to gravity g का जो वैल्यू है, स्मॉल जी का जो वैल्यू वो चेंज होगा। तो सबसे पहला जो टॉपिक है हमारा जो कि है change along the surface of the earth. Surface of the earth मतलब पृथ्वी के सरफेस के ऊपर। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि हमारा जो पृथ्वी है ना, भले ही दिखने में गोल है, हमारा जो पृथ्वी है ये भले ही दिखने में गोल है, लेकिन एक्चुअल में वो थोड़ा सा एग शेप है। एग शेप क्यों है? क्योंकि हमारा जो एक्सिस है, एक्सिस जो है जब ये रोटेट होता है, जो पृथ्वी रोटेट होता है तो बाहर से वो क्या हो गया है ना, रोटेट होते होते वो बल्ज हो गया है। मतलब जहां पे उसका इक्वेटर है, जो पृथ्वी है हमारा, जहां से इक्वेटर है, इक्वेटर का जो डायामीटर होगा वो ज्यादा होगा एज कंपेयर टू पोल से। यहां पे क्या है, पोल्स है, नॉर्थ पोल साउथ पोल।
समझ में आ रहा है? ये ऊपर नॉर्थ पोल होगा, नीचे साउथ पोल होगा, करेक्ट है। यानी कि जो हमारा लंबाई वाला जो है, क्योंकि बॉल आप लेते हो, एक बॉल ले लो, क्रिकेट बॉल, वहाँ पे आप मेजर करो ऊपर से नीचे तक का जो डायमीटर होगा या फिर साइड से जो डायमीटर होगा वो थोड़ा सेम होगा, क्योंकि वो बॉल है, गोल बॉल है, स्फेरिकल थिंग है। लेकिन अर्थ स्फेरिकल नहीं है, गलत फहमी मत रहना। हम लोग को यही सिखाया जाता है बचपन से कि पृथ्वी गोल है, लेकिन पृथ्वी गोल नहीं है, जियोइड है, जैसे मैंने बताया, हर जगह उबड़ खाबड़ है, टेढ़ा मेढ़ा शेप है। तो एक्चुअल में जो अर्थ रोटेट होता है ना, तो रोटेशन की वजह से जो उसका बाहर का पेरीफेरी है ना वो थोड़ा बल्ज आउट हो गया है, बल्ज आउट हो मतलब फैल गया है। तो इस तरफ का जो डायमीटर होगा वो ज्यादा बड़ा होगा, यानी इक्वेटर वाला डायमीटर बड़ा होगा और इस तरफ वाला नॉर्थ पोल से साउथ पोल वाला जो डायमीटर होगा वो छोटा होगा। एंड इसी वजह से उस जब भी हम लोग पृथ्वी के अलग अलग जगह पे जाएँगे, पृथ्वी के सरफेस के अलोंग में अलग अलग कंट्रीज में जाएँगे, अलग अलग जगह पे जाएँगे, तो जो वैल्यू होगा जी का वो भी चेंज होता रहेगा। अकॉर्डिंग टू यहां पे अगर हम बात करें कि हमारा जो वैल्यू ऑफ जी है वो हाईएस्ट होता है पोल के ऊपर 9.832। जब पोल के ऊपर रहोगे तो जी का वैल्यू होता है 9.832 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। लेकिन वही अगर मैं इक्वेटर पे आ जाऊँ तो इक्वेटर का जो लोएस्ट जो वैल्यू है 9.78 है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे जी का वैल्यू कितना है 9.78 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये आपको दिमाग में रखना है। क्या समझा इससे कि जब भी हम लोग पृथ्वी के सरफेस के अलोंग अलग अलग जगह पे जाते हैं तो वैल्यू ऑफ जी चेंज होता रहता है। हाईएस्ट कहां पे रहेगा, पोल्स पे ऊपर रहेगा 9.832 रहेगा। लोएस्ट कहां रहेगा, इक्वेटर पे रहेगा, जो कि है 9.78 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये दिमाग में बिठा लो। ये हो गया सबसे पहला वेरिएशन, कहां पे होता है, along the surface of the earth. दूसरा वेरिएशन होता है कि चेंज विद द हाइट. अब हमारा जो पृथ्वी है, ऑब्वियसली पृथ्वी के ऊपर भी बहुत सारी चीजें हैं, स्पेस है, अलग अलग चीजें हैं, तो अकॉर्डिंग टू द हाइट हमारा जो वैल्यू ऑफ जी है वो चेंज होगा। कैसे होगा, यहां पे हमारा ये ग्राफ है, इससे हमें पता चलेगा। यहां पे एक टेबल आपको दिख रहा होगा, यहां पे आप देखोगे ये प्लेसेस है, ये हाइट है और ये ग्रेविटी का वैल्यू है, जी का ये वैल्यू है। तो सबसे पहले आप देखोगे सरफेस ऑफ द अर्थ, यानी हम जब पृथ्वी के सरफेस के ऊपर ही रहेंगे तो हमारा जो हाइट रहेगा जमीन पे ही है ना, जमीन से ऊपर उठेगा नहीं, जमीन पे ही है तो हमारा भी हाइट जीरो ही है ना। अगर हम जमीन पे ही है तो हमारा हाइट तो जीरो ही है, जमीन है मेरा, इसके ऊपर मैं खड़ा हूं तो ये जीरो हाइट हो गया। तो अब जीरो हाइट पे कितना रहेगा, जो एक्चुअली वैल्यू है जी का वैल्यू कितना है 9.8 है एक्चुअल में वैल्यू, तो हमारा 9.8 ही है। लेकिन माउंट एवरेस्ट जो पृथ्वी से, जो जमीन के सरफेस से थोड़ा ऊंचा है, 8848 मीटर समथिंग ऊंचा है, बहुत बड़ा पहाड़ है, ठीक है ना, देखो दिया हुआ है 8.8 किलोमीटर दिया हुआ है, मतलब वही हो गया, ठीक है। तो 8.8 किलोमीटर ऊंचा है, मतलब हमारे पृथ्वी से, अर्थ सरफेस से 8.8 किलोमीटर आप ऊपर जाओगे तो उतना हाइट है उस माउंट एवरेस्ट का। तो जी का वैल्यू चेंज होना चाहिए। तो देखो जी का वैल्यू कितना है, 9.8 है। तो सोचो कि आप पृथ्वी पे भी हो और उसके बावजूद अर्थ, मतलब अर्थ सरफेस पे भी जीरो है, लेकिन अर्थ सरफेस के साढ़े आठ किलोमीटर, 8.8 किलोमीटर ऊपर माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने के बाद भी आपका ग्रेविटी का वैल्यू चेंज नहीं हो रहा है। इतना प्रभावशाली है, इतना स्ट्रांग है हमारा अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स और ग्रेविटी का value, acceleration due to gravity. यानी कि यहां पे भी 9.8 है, यहां पे भी 9.8 है।
ठीक है, तो क्या वैल्यू चेंज नहीं होगा क्या हाइट के हिसाब से? अरे होगा ना, इतना हाइट से काम नहीं चलने वाला है, और ऊपर जाना पड़ेगा। तो यहां पे आप देखो maximum height reach by man made balloon. एक बलून होता है ना, हॉट हॉट गैस बलून का, जिसपे बैठ के ऊपर जाते हैं, हवा में उड़ते हैं, देखा होगा। तो उसका जो मैक्सिमम हाइट रहेगा वो लगभग 36 किलोमीटर जा सकता है, 36.6 किलोमीटर तक ऊपर जा सकता है। सोचो पृथ्वी से और 36.6 किलोमीटर ऊपर गया तब जाके थोड़ा सा वैल्यू चेंज हो रहा है और आ रहा है 9.77। देखो यार कितना कम हो रहा है, 36 किलोमीटर ऊपर जाने के बाद भी यार 0.3 कम हो रहा है, 9.77 हो रहा है। फिर अगर आप टिपिकल वेदर सैटेलाइट की बात करो, जो वेदर सैटेलाइट लॉन्च करते हैं रॉकेट की हेल्प से, जो हम लोग को वेदर के बारे में बताता है, सैटेलाइट जो पृथ्वी के ऊपर गोल गोल घूमता रहता है सैटेलाइट्स, वो सैटेलाइट का जो हाइट है वो हमारे से पृथ्वी से 400 किलोमीटर ऊपर है, 400 किलोमीटर ऊपर है, और उसकी जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो है 8.7, मतलब थोड़ा कम हुआ, 8.7 मतलब एक कम हो गया, ठीक है। लेकिन और अगर ऊपर आप जाते हो, जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट होते हैं हमारे, जो जिससे हम लोग कम्युनिकेशन कर पाते हैं, बातचीत करने वाले, टेली, टेलीकास्ट करने वाले, ये बहुत ज्यादा हाइट पे होते हैं पृथ्वी से, बहुत दूर होते हैं पृथ्वी से। वो कितने होते हैं? लगभग 35,700 किलोमीटर। हाँ, किलोमीटर की बात कर रहा हूं मैं, 35,700 किलोमीटर दूर है हमारे पृथ्वी से, अर्थ के सरफेस से, और उसके ऊपर जो जी, जी का वैल्यू यानी ग्रेविटी का जो वैल्यू रहेगा वो रहेगा 0.255, यानी लगभग ना के बराबर है, जीरो पॉइंट में आ गया मतलब ना के बराबर, यानी कि जब तक वो सैटेलाइट तक नहीं पहुंचेगा तब तक उसके ऊपर पृथ्वी के ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का फर्क नहीं पड़ने वाला, ये आपको ध्यान में रखना है। तो यही हमारा है कि चेंज विद द हाइट. अब एक और चीज है change with the depth. Change with the depth मतलब अर्थ हमारा जैसे मैंने बोला उबड़ खाबड़ है, मतलब इतना भी नहीं है लेकिन नॉर्मली या ऐसा इस, इस प्रकार से अर्थ है हमारा, बहुत ज्यादा गोल नहीं है, तो हर जगह कहीं खड्डा है कहीं ऊंचा है, तो जहां जहां खड्डा है जहां जहां ऊंचा है उसके हिसाब से हमारा जो वैल्यू जो है किसका, अपने जी का वैल्यू जो है वो चेंज होता रहेगा। तो जहां पे डेप्थ है वहां पे वैल्यू कुछ और, जहां पे थोड़ी हाइट है वहां पे कुछ और वैल्यू, तो इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है। समझ में आ गया, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये जो वेरिएशन जी की वजह से हो रहा है ये आपको समझ में आ गया होगा तीनों टॉपिक। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जो कि है mass and weight, one of the most beautiful topic और कंफ्यूजिंग टॉपिक है। और अगर आप में किसी को भी कंफ्यूजन था आज तक ये मास एंड वेट के ऊपर, तो आज कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। क्यों? आप सोचते हो मास, ये जो वर्ड है, ठीक है, ये जो वर्ड है मास और ये जो वर्ड है वेट, आपको आज तक लगता था कि मास का मतलब भी वजन होता है, वेट का मतलब भी वजन होता है, लेकिन ये दोनों ही अलग अलग है। मास मतलब भी किसी चीज का मास मतलब वजन, वेट मतलब भी किसी चीज का वजन, वो भी वजन ही है, तो वो भी वजन है, तो दोनों में फर्क है क्या? इसको मास क्यों बोलते हैं, इसको वेट क्यों बोलते हैं? तो सबसे पहली बात, वेट का मतलब होता है, मास का मतलब होता है, पहले मास बताता हूं मैं। तो मास का मतलब होता है एक्चुअल वजन उसका, मतलब जितने भी ऑब्जेक्ट है उसके अंदर जो भी मटेरियल प्रेजेंट है, जो भी सब्सटेंस प्रेजेंट है ना, जो मैटर उसके अंदर प्रेजेंट है, एक्चुअल मैटर जो उसके अंदर प्रेजेंट है, उस चीज का वजन वो होता है मास। यानी कि समझ लो कि मेरे पास ये क्या है, एक माउस है, ये माउस जो है जितना भी मटेरियल इसके अंदर प्रेजेंट है, ये माउस के अंदर जितना भी मटेरियल प्रेजेंट है वो क्या है, उसका एक मास है। ये ऑब्जेक्ट का, ये एक माउस का एक मास बता रहा है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। और एक और चीज याद रखो मास में कि मास कभी भी चेंज नहीं हो सकता। दुनिया में किसी भी कोने में लेके चले जाओ, ये जो माउस है समझ लो इसका 200 ग्राम अगर वजन है, 200 ग्राम मास है, तो ये दुनिया में कहीं पे भी चले जाओ ये 200 ग्राम ही रहेगा। तो उसको मैं क्या बोलूंगा, मास बोलूंगा। एक्चुअल मैटर का जो वजन है वो रहेगा क्या, मास। लेकिन जो वेट क्या है, वेट मतलब क्या होता है कि जो हमारे ग्रेविटेशनल फोर्स के वजह से आता है, ठीक है ना। हमारा देखो कोई भी वजन का एक खुद का वजन तो होता ही है, कोई भी चीज का एक खुद का वजन होता है, लेकिन because of the earth gravitational influence हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पे कि वेट जो होता है ना, कि हमारा जो पृथ्वी है, हमारा जो पृथ्वी है वो उसको अट्रैक्ट करके रखा है, ठीक है। हमारा जो अर्थ है दोस्तों, हमारा जो हम पृथ्वी के ऊपर रहते हैं ना, तो हमारा जो अर्थ है वो उसके ऊपर क्या कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है। और अट्रैक्ट कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर जो ग्रेविटी का जो वैल्यू है वो कहीं ना कहीं अप्लाई हो रहा होगा, एक ताकत लग रही होगी ग्रेविटी की। तो अगर कोई भी ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई ताकत लग रही है, जैसे ये मेरा क्या है, पृथ्वी है, अब ये जो है मेरा एक ऑब्जेक्ट है, तो ये जब इसके ऊपर है तो कहीं ना कहीं जो मेरा ये पृथ्वी है वो भी एक फोर्स लगा के उसको नीचे खींच रहा है, पुलिंग एक्शन, ग्रेविटेशनल पुल जिसको बोलते हैं। तो वो जब इसको खींच रहा है कहीं ना कहीं, तो समझ में आ रहा होगा आपको कि यहां पे भी एक वजन अप्लाई हो रहा होगा। तो वो जो पर्टिकुलर पूरा मिला के जो वजन रहेगा उसको मैं बोलूंगा वेट। समझ में आया मास और वेट का बेसिक फर्क? मास मतलब क्या है, मास मतलब क्या है और वेट मतलब क्या है, ये बहुत बारीकी से समझो। अगर ये समझ गए तो दुनिया में कभी किसी को प्रॉब्लम नहीं होगा आप लोग को। मास जो होता है वो हमेशा केजी में होता है, वेट हमेशा न्यूटन में होता है। क्यों? क्योंकि केजी मतलब क्या होता है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता ये किस प्लैनेट पे है, अर्थ के ऊपर है, जुपिटर के ऊपर है, मून के ऊपर है, कुछ फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसको ग्रेविटेशनल फोर्स से लेना देना नहीं है, ठीक है। ये क्या है, उसका मास है, 60 किलो है मतलब 60 ही किलो है। लेकिन वेट को क्या है ना, फर्क पड़ेगा कि ये कहां है। अगर ये चीज वेट है समझ लो 50 न्यूटन का अर्थ के ऊपर, तो आप कहीं पे भी दूसरी जगह प्लैनेट पे चले जाओ तो हो सकता है वहां पे ग्रेविटी का वैल्यू कुछ और हो। पृथ्वी के ऊपर जो ग्रेविटी है वो कुछ और है, लेकिन मून के ऊपर जाओगे तो मून पे तो ग्रेविटी कम है अर्थ से, तो वहां पे हो सकता है कि इस चीज का वजन आपको ज्यादा दिखे। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे जब अर्थ के ऊपर रहते हैं तो हमको ज्यादा वजन होता है और मून के ऊपर लाइट फील होता है, ऐसा लगता है हवा में उड़ रहे हैं, करेक्ट है। तो यहाँ पे फर्क होता है मा, मास और वेट का, कि मास एक फिक्स चीज है, वेट फ्लक्चुएट हो सकता है according to the gravity value. और ये ग्रेविटी वैल्यू कैसे चेंज होगा, जब आप दूसरे दूसरे जगह यानी पृथ्वी के बाहर जब जाओगे, पृथ्वी पे रहोगे तो सेम ही रहेगा, पृथ्वी पे ऑलमोस्ट ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं होता है, 9.8, 9.81 ऐसा ही रहेगा। लेकिन जब पृथ्वी के बाहर जाओगे, दूसरे प्लेनेट पे जाओगे, मून पे जाओगे, तो वैल्यू चेंज होगा, क्योंकि वहां पे ग्रेविटी का जो वैल्यू रहेगा वो अलग अलग रहेगा। और यही चीज एक फर्क बताता है मास और वेट में, क्लियर है। और एक और चीज बताता हूं कि मास जो होता है वो क्या होता है दोस्तों, वो एक स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि इसके पास खुद का वजन है, इसके पास मैग्नीट्यूड है लेकिन एक डायरेक्शन नहीं है, लेकिन वेट जो है ये वेक्टर क्वांटिटी है। क्यों? क्योंकि इसके पास मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों है, वैल्यू भी है और जहां पे जाएगा अलग अलग डायरेक्शन में तो अलग अलग परफॉर्म करेगा, अलग अलग वजन दिखाएगा। समझ में आ रहा है? तो मुझे लगता है बेसिक तौर पे मैंने बता दिया है कि what is mass, what is weight, ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ये काफी है हमारे आज के इस लेक्चर के लिए। तो आज का लेक्चर फिर इसी के साथ मैं समाप्त करता हूं। वैसे और भी बहुत सारे टॉपिक है, एक न्यूमेरिकल भी है जो हम लोग का अर्थ का मास और मून के मास को रिलेट करके बताएगा, बहुत इंटरेस्टिंग होगा, लेकिन आप लोग को ना ये चीज मैं अगले लेक्चर में बताऊंगा, बहुत मजेदार होगा, तो आप लोग ध्यान से देखना। और भी एक टॉपिक बचा हुआ है एस्केप वेलोसिटी का और एक फ्री फॉल का टॉपिक है, बहुत मजेदार। तो हमारे अगले अगले लेक्चर, यानी कि कौन सा लेक्चर था ये, लेक्चर नंबर फोर था, लेक्चर नंबर फाइव वगैरह में हम लेकर आएंगे और आप लोग को पूरा इस चैप्टर को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। एक से दो लेक्चर और ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। और आप लोग को बता दूं कि जैसे ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा और भी जो बेहतरीन सब्जेक्ट्स है हमारे मैथ्स के तो चल ही रहा है, आपको पता मिल रहा होगा, मैथ्स वन, मैथ्स टू का भी आ जाएगा, साइंस टू का भी आ जाएगा, तो बिल्कुल चिंता मत करना। बस आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है मेरा कि हम जो इस डिजिटल बोर्ड के ऊपर दोबारा से आप लोग के लिए वीडियोस जो मेहनत करके बना रहे हैं, ऑलरेडी वीडियोस होते हुए भी, सब वीडियोस पूरा सिलेबस कंप्लीट होते हुए भी, फिर भी आप लोग के लिए वीडियोस दोबारा से शूट कर रहे हैं ना, इसके लिए मेहनत लग रहा है ना दोस्तों, तो ये मेहनत का फल सिर्फ आप ही दे सकते हो। ये वीडियोस को जितना हो सके सही हाथों तक पहुंचा के और शेयर करके, तो प्लीज इस चीज को जरूर से कर देना, ठीक है। चलो आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। Thank you so much for watching this video. Video कैसा लगा है हमें कमेंट करना, वीडियो पसंद आया अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.